हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हम डिस्कस करने वाले हैं Educational Technology के बारे में, शैक्षिक तकनीकी के बारे में। हम जानेंगे इसकी अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, क्षेत्र और भी जो भी आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न है Educational Technology का, उसको हम देखेंगे। ठीक है, तो बिना किसी देरी के दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं Educational Technology की। अब हमारे पास दो ऑप्शंस है। पहला कि हम किताबी लैंग्वेज में देख लें कि इसको लिखना कैसे होता क्या है, या फिर इसके अलावा हम इसको आसानी से, आसान से भाषा में समझ लें, और समझ लेंगे तो फिर तो फिर लिखना तो अपने हाथ में ही है। देखिए सिंपल सी एक बात यह है कि Educational Technology की जब भी बात हो, शैक्षिक तकनीकी की जब भी बात हो, तो दो शब्दों से मिलकर बना है शैक्षिक तकनीकी। कौन सा? पहला है शिक्षा, दूसरा है तकनीक। तो बस शैक्षिक तकनीकी का अर्थ यही है, हम आसान से शब्दों में इसको समझ जाते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में तकनीकों का इस्तेमाल शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में विज्ञान का इस्तेमाल। और अगर आप इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में वैज्ञानिक ज्ञान सिद्धांतों का प्रयोग करना शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। अच्छा, जब आप एजुकेशन में टेक्नोलॉजी यूज करते हैं तो होता क्या है, आप देखेंगे इससे लिखा है कि इसे प्रक्रिया सहज, सरल, प्रभावशाली बनाने के लिए वैज्ञानिक तकनीकी मनोवैज्ञानिक सिद्धांत विधियों का उचित प्रयोग शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। ये तो हो गई बात किताबी लैंग्वेज की। ठीक है, तो शैक्षिक तकनीकी का मतलब क्या होता है कि आप वैज्ञानिक ज्ञान, सिद्धांत, तकनीक और विधियों का प्रयोग करेंगे, और प्रयोग करने से होगा क्या कि आपकी वो जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है वो सहज होगी, सरल होगी, प्रभावशाली बनेगी। ठीक है, तो ये हो गई टोटल बात शैक्षिक तकनीकी के बारे में, मतलब टेक्नोलॉजी का यूज। अगर आप देख सकते हैं नॉर्मल सी बात है कि हम कैसे आजकल मोबाइल से पढ़ाई कर रहे हैं, टैबलेट से पढ़ाई कर रहे हैं, नए नए डिवाइसेज आ गए, स्मार्ट बोर्ड आ गया, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें साइंस की देन है, विज्ञान का देन है, तकनीक का देन है। ठीक है, इसके अलावा भी जैसे मनोविज्ञान, मनोविज्ञान का मतलब बच्चों को आप कैसे मोटिवेट करके पढ़ाते हैं, माइक्रो टीचिंग हो गया, आपका लेसन प्लान बनाना, ये सारी चीज़ें हो गई, ये मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। तो ये सारी चीज़ें आपने देखा, वैज्ञानिक ज्ञान और मनोविज्ञान का भी इस्तेमाल किया है आपने। वास्तव में इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करना शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। अब आइए थोड़ा सा इन किताबी शब्दों को देख लेते हैं, फिर हम आगे चलेंगे और पॉइंट्स पे। तो पहला है बच्चों, शैक्षिक तकनीकी दो शब्दों से मिलकर बना है, शिक्षा और तकनीक। शिक्षण का अर्थ है शिक्षा देना यानी कि पढ़ाना या प्रशिक्षित करना। अतः जब शिक्षक अपने शिक्षण को प्रभावशाली बनाने के लिए विभिन्न तकनीकी साधनों की मदद लेता है, जिससे शिक्षण एवं अधिगम दोनों प्रभावित होते हैं, उसे हम शिक्षण तकनीकी कहते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सहज, सरल, प्रभावशाली बनाने के लिए वैज्ञानिक तकनीकी मनोवैज्ञानिक सिद्धांत विधियों का उचित प्रयोग शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। मैं आशा करता हूं कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। बस इतना सा कहना है बच्चों कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को सहज बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए, सरल बनाने के लिए, अफेक्टिव बनाने के लिए, प्रभावशाली बनाने के लिए आपको क्या करना है, वैज्ञानिक तकनीकी, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत विधियों का उचित तरीके से इस्तेमाल करना है, उपयोग करना है। वास्तव में यही प्रक्रिया क्या कहलाती है, शैक्षिक तकनीकी। तो ये जो आपका Definition आपके सामने, ये जो शैक्षिक तकनीकी का अर्थ रखा गया है, बिल्कुल आसान से शब्दों में रखा गया है। आशा करते हैं आप इससे लिख सकते हैं। अगर इसको ना भी लिखना चाहें तो आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। आप इसमें कुछ चीजें और ऐड कर सकते हैं। क्या कि शैक्षिक तकनीकी में, शैक्षिक जब आप टेक्नोलॉजी यूज करते हैं तो होता क्या, आपको अपनी तरफ से थोड़ा कम एफर्ट लगाना पड़ता है, बच्चों को ज़्यादा समझ में आता है। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि मिनिमम यहाँ पे आप चीज़ें लिख सकते हैं कि थोड़ा सा इनपुट के बाद मैक्सिमम आउटपुट प्राप्त करना शैक्षिक तक, शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक तकनीकी के इस्तेमाल के कारण ही हो सकता है। तो आप अपने शब्दों से इसको बिल्कुल एक्सप्लेन किया जा सकता है। मैं तो बस आपको बता रहा हूँ इसके बारे में थोड़ा सा शब्द भंडार, ताकि आपको कुछ शब्द मिल जाए, लिखने में आसानी हो जाए। अब जब परिभाषा की बात की जाएगी तो परिभाषा भी वही होगा जो कि अर्थों में आपने देखा। परिभाषा में क्या है, कुछ नहीं। डॉक्टर एस एस कुलकर्णी जी ने क्या कहा था, देखिए बात वही होगी, शिक्षा तकनीकी उन सभी प्रणालियों, विधियों के एवं माध्यमों का विज्ञान है जिसके द्वारा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति की जा सके। समझ में आ गई बात? किसका इस्तेमाल है? उन विधियों माध्यमों का विज्ञान है जिसके द्वारा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति की जा सके। ये किसने कहा था? ये कहा था डॉक्टर एस एस कुलकर्णी जी ने कहा था। जेपी जी ने कहा था, जेपी डिस्को ने कहा था कि शैक्षिक तकनीकी व्यवहारिक शिक्षण की समस्याओं में अधिगम मनोविज्ञान के विस्तृत प्रयोग का एक रूप है। यहाँ पे इन्होंने कहा था कि मनोविज्ञान के अधिगम के प्रयोग का एक रूप है शैक्षिक तकनीकी। बी एफ स्किनर जी ने, इनका नाम कई बार आपके पास आया होगा जब आप सीटेट का paper दे रहे होंगे, जब आप टेट की तैयारी कर रहे होंगे। बी एफ स्किनर ने क्या कहा था, शिक्षण तकनीकी वह शास्त्र, वह शास्त्र है जो शिक्षा की प्रभावशाल, प्रभावशीलता में वृद्धि करता है तथा संपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया के अपेक्षाकृत अधिक समुन्नत करता है। मतलब पूरे टीचिंग प्रोसेस को, संपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया को कंपैरेटिवली अधिक समुन्नत करता है और ज्यादा बेहतर बनाता है। और last but not the least definition हम देख लेते हैं, वो है आई के डी, आई के डेविस के अनुसार। इन्होंने कहा था कि शैक्षिक तकनीकी का संबंध शैक्षिक और प्रशिक्षण के संदर्भ में समस्याओं से होता है और उसमें अधिगम के स्रोतों के संगठन में अनुस-, अनुशासितता और प्रणाली उपागम के प्रयोग की क्षमता विशेष होती है। शैक्षिक तकनीकी के बारे में आई डेविस ने कहा था। ठीक है, आपको ये समझना है कि शैक्षिक तकनीकी क्या होता है कि शिक्षा के क्षेत्र में वैज्ञानिक ज्ञान सिद्धांतों का प्रयोग करके शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्रिया शैक्षिक तकनीकी कहलाती है। और आप थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में तकनीक इस्तेमाल करने से शिक्षा सहज, सरल, प्रभावशाली हो जाती है, रुचिकर हो जाती है, बच्चों को आसानी से समझाया जा सकता है। बस इतना अपने शब्दों में लिख देना है, बिल्कुल किताबी भाषा नहीं, अपने शब्दों में लिख लेना है। अब जब इतना आप समझ गए हैं तो अगर आपसे मैं पूछूं या फिर अगर आपसे एग्जाम में ये पूछता है कि शिक्षा तकनीकी के उद्देश्य क्या है, मतलब आप क्यों शिक्षा में टेक्नोलॉजी यूज करना चाहते हैं, इसका पर्पस क्या है, या फिर आपसे पूछ ले इंपॉर्टेंस पूछ ले, महत्व पूछ ले, यूज पूछ ले, तो बिल्कुल यही है कि पाठ्य वस्तु का विश्लेषण करना जिससे उसके तत्व अथवा घटकों के क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थित किया जा सके। आपको क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, आपको सिस्टमेटिक आप व्यवस्थित कर सके, सिस्टमेटिक आप बना सके। पहला उद्देश्य आ गया। विद्यार्थियों की उपलब्धियों को निर्धारित के को निर्धारित उद्देश्यों के संबंध में मूल्यांकन कर शिक्षण में सुधार लाया जा सके। आप ये देख लेंगे कि बच्चों के अंदर कहाँ कमी है। मनोवैज्ञानिक जब सिद्धांत यूज करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि बच्चे के अंदर कहाँ कमी है, आपको कहाँ उसके अंदर सुधार लाना है, कैसे उसको और आप बेहतर बना सकते हैं। पुनर्बलन यानी कि फीडबैक की प्रविधियों का चयन करना तथा उनका उपयोग करना, ये क्या है, शैक्षिक तकनीकी से आपके उद्देश्य हैं कि आप फीडबैक ले सकते हैं बच्चों से, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों, शिक्षण को सरल, स्पष्ट, रुचिकर, वैज्ञानिक, वस्तुनिष्ठ, बोधगम्य एवं प्रभाव उत्पादक बनाना, ये उद्देश्य होता है शिक्षा तकनीकी के। जैसा कि मैंने बताया, इससे क्या होता है, इंटरेस्टिंग होता है, इजी हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, इंटरेस्टिंग हो जाएगा और ऑब्जेक्टिव्स हो जाएगा, बहुत ज़्यादा रटने वाली चीज़ नहीं हो जाएगी, समझने वाली चीज़ हो जाएगी जब आप टेक्नोलॉजी यूज करेंगे तो एजुकेशन, ठीक है। तो ये उसके उद्देश्य हो गए। कुछ और उद्देश्यों को देख लेते हैं, ठीक है। उद्देश्यों को अगर आप बात करें तो आप क्या कर सकते हैं, ज्ञान का संचय कर सकते हैं, मतलब आप सेव कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा रिवीजन करना है तो आप इस वीडियो को प्ले कर लिए दोबारा प्ले कर सकते हैं। शैक्षिक तकनीकी का ही उद्देश्य है बच्चों। विकास एवं प्रसार कर सकते हैं, दूसरों तक शेयर कर सकते हैं, जैसे आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अपेक्षाकृत सुधार लाना, बिल्कुल आप अपनी टीचिंग मेथड्स में क्या करेंगे, सुधार लाएंगे। ये सारे उद्देश्य बिल्कुल नॉर्मल और जनरल चीजें हैं जो आप अपने शब्दों में लिखेंगे, इसमें कोई ऐसा नहीं कि किताब में से लिखना है। क्या भाई, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार लाना, शिक्षकों में शिक्षण कौशल का विकास कर उनकी योग्यता एवं क्षमताओं में वृद्धि करना। अब एक टीचर बेचारा अगर ब्लैक बोर्ड पे पढ़ा रहा है या फिर लेट सपोज उसके पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है तो वो अपनी स्किल्स को वैसे नहीं पढ़ा सकता, उसे बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन जब आप टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे तो वो स्किल्स बेहतर होगी, उसकी उसकी क्वालिटीज अच्छी होगी, उसकी कैपेसिटी पढ़ाने की क्षमता बेहतर होगी। तो जब आप टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे तो शिक्षक के लिए भी चीज़ें आसान हो जाएगी और उसकी स्किल्स डेवलप होगी, बेहतर होगी, ठीक है। शिक्षण के उद्देश्यों का निर्धारण करना जिससे शिक्षण तथा जांच में सुगमता हो सके। टेक्नोलॉजी से क्या करेंगे भाई, आप इजीली टेस्ट भी ले सकते हैं, इजीली चेक भी कर सकते हैं कि बच्चे को समझ में आया कि नहीं आया। तो आप इससे क्या होगा कि आपसे इससे टीचिंग इंप्रूव होगा, इसकी गुणवत्ता क्या होगी, सुधार होगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं, छात्रों के गुणों, क्षमताओं, उपलब्धियों एवं कौशलों का विश्लेषण करना। आप अच्छे से एनालिसिस कर पाएंगे कि बच्चे को कहाँ समझ में आ रहा है, कहाँ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। चीजें समझ में आ रही हैं आपको, बिल्कुल समझ में आ रही है। देखिए अब तक अब तक इस पूरे वीडियो में ऐसा कुछ नहीं है जो आपको रटना है, या ऐसा कुछ नहीं है जो आपको किताब का लिखना है, कुछ भी नहीं सिवाय परिभाषा के। परिभाषा आपको थोड़ा सा यहाँ पे याद करना पड़ेगा किन्होंने क्या कहा था, बाकी इसके अलावा कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपको रटना है। शिक्षा के क्षेत्र में टेक्नोलॉजी का यूज, बस इतना याद रखिए। और उद्देश्य में क्या हो गया भैया, प्रभावशाली बनाना है, रुचिकर बनाना है, आसान बनाना है, बच्चों को समझने वाला बनाना है, उनके आ, कमी, उनके फीडबैक लेना है, पुनर्बलन देखना है और साथ ही साथ उनकी कहाँ कमियाँ रह गई हैं एनालिसिस करना है, ये सारी चीज़ें क्या हो गई भाई, उसके उद्देश्य हो गए। ज्ञान का संचय करना, विकास करना, प्रसार करना, अधिगम प्रक्रिया को सुधार करना, ये क्या कोई ऐसी चीज़ है जो आपको याद करना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल आप आसानी से लिख सकते हैं। शिक्षक के कौशल की वृद्धि, ये सारे क्या हो गए, टेक्नोलॉजी का उद्देश्य हो गया, टेक्नोलॉजी का ऑब्जेक्टिव्स हो गए। अब एक पॉइंट यहाँ पे आपसे अक्सर पूछा जाता है, वो है कि क्षेत्र, कौन-कौन से क्षेत्र में इसका इस्तेमाल किया जाता है, कौन-कौन से फील्ड में इसके स्कोप्स क्या हैं इसके क्षेत्र में। तो बिल्कुल वही चीज़ है। सबसे पहला है कि उद्देश्य का, उद्देश्य के निर्धारण में उपयोगी। टेक्नोलॉजी से क्या होगा, उद्देश्य के निर्धारण ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है कि आप क्यों पढ़ाना चाहते हैं, कोई भी चीज़ आप पढ़ाना चाहते हैं वो आपको क्यों पढ़ाना चाहते हैं। तो आज के वैज्ञानिक युग में शिक्षा के उद्देश्य का निर्धारण करना बड़ा मुश्किल है, परंतु शैक्षिक तकनीकी के द्वारा यह काम बड़ा आसान हो गया है। यह तकनीकी सर्वप्रथम विद्यार्थियों की आकांक्षाओं आवश्यकताओं का पता लगाती है। टेक्नोलॉजी, जैसे आप टेक्नोलॉजी से पढ़ा रहे हैं, आप स्मार्ट बोर्ड से पढ़ा रहे हैं, तो आपको ये समझ में आएगा कि बच्चा एक्सपेक्ट क्या कर रहा है, उन किस फील्ड में उसकी रुझान ज़्यादा है, किस फील्ड में उसकी रुचि क्या है। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप उसको किस लिए पढ़ा रहे हैं, आप इस उद्देश्यों को निर्धारित कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, शिक्षण अधिगम क्रिया की नीतियों का निर्धारण करना कि कौन से मेथड से आपको पढ़ाना है, ठीक है, कैस किस तरीके से पढ़ाना है, इसकी नीतियों का निर्धारण कर सकते हैं आप शैक्षिक तकनीकी से। और तीसरा पॉइंट है बच्चों, श्रव्य दृश्य सहायक सामग्रियों का प्रयोग। श्रव्य दृश्य को इंग्लिश में कहते हैं ऑडियो विजुअल एड्स, मतलब ऐसे डिवाइसेस जो श्रव्य हो मतलब सुनाई दे, दृश्य हो मतलब दिखाई दे। जैसा कि आप ये मोबाइल देख रहे हैं तो ये श्रव्य दृश्य सामग्री का एक, एक उदाहरण है, तो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। टेक्नोलॉजी, Educational Technology का ये एक क्षेत्र है कि आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। लैपटॉप, मोबाइल, स्मार्ट बोर्ड, ये सारी चीज़ें क्या है, स्मार्ट बोर्ड नहीं, स्मार्ट बोर्ड में सुनाई देता है, हाँ सुनाई देता है, तो वो भी क्या होगा, श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग हो जाएगा। अब इससे क्या फायदा होता है, इससे बच्चे आसानी से समझ लेते हैं, चीज़ों को क्लियर समझ लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया तीसरा आपका श्रव्य दृश्य सामग्री। चौथा है बच्चों, अध्यापक के लिए सहायक। फिर से वही बात आ रही है कि अध्यापक के लिए भी सहायक होता है Educational Technology, तो ये भी एक क्या हो गया, Educational Technology का एक क्षेत्र हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं पाठ्यक्रम के निर्माण में सहायक। हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, पाठ्यक्रम के निर्माण में सहायक और मूल्यांकन में उपयोगी। अब मान लीजिए आपको पहले टेस्ट लेना है, ठीक है, तो टेक्नोलॉजी नहीं है तो टेस्ट लेने में आपको बहुत टाइम लगेगा paper बनाने में, paper लिखने में। और टेक्नोलॉजी का मतलब आसानी से आप paper बना सकते हैं, आसानी से आप एग्जाम्स ले सकते हैं, आसानी से आप क्वेश्चन पेपर्स को चेक कर सकते हैं। तो टेक्नोलॉजी में इवैल्यूएशन में यानी कि मूल्यांकन में बहुत सहायक होता है Educational Technology. पांचवा है बच्चों, पाठ्यक्रम के निर्माण निर्माण में सहायक, मतलब आप Educational Technology से एजुकेशन में टेक्नोलॉजी यूज करके आप करिकुलम भी अच्छे से बना सकते हैं, करिकुलम के निर्माण भी अच्छे से कर सकते हैं। क्यों? शैक्षिक तकनीकी का एक अन्य लाभ यह है कि पाठ्यक्रम के निर्माण में सहायक है।
इसे आधार बनाकर पाठ्यक्रम का विकास हो सकता है। पाठ्यक्रम अध्यापक तथा विद्यार्थी दोनों के लिए आवश्यक है क्योंकि ये दोनों को ज्ञान देता है। अतः शैक्षिक तकनीकी की सहायता से समय समय पर इसका विकास किया जा सकता है। मतलब आप करिकुलम बना सकते हैं, करिकुलम बनाने में भी आप क्या कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, हमने मूल्यांकन तो ऑलरेडी देख लिया है। अब ये है बच्चों शिक्षा की उप प्रणालियों में महत्व। अन्य भी जो भी प्रणाली होती है जैसे इनपुट, बच्चों को कैसे पढ़ाना है, उनका रिजल्ट क्या आ रहा है, इन सारी चीज़ों में भी Educational Technology का यूज होता है। शिक्षण अधिगम विश्लेषण में सहायक, एग्जैक्टली किस टीचर ने कितना पढ़ाया, किस बच्चे ने कितना सीखा, कहाँ कमी रह गई है, कैसे उसको कंप्लीट कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों में भी हेल्पफुल करता है Educational Technology. ये वो सारे पॉइंट है जिसको पॉइंट में ध्यान में रखकर आपको इसके अंदर आसानी से अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर देना है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो शैक्षिक तकनीकी शिक्षा का स्तर, संकल्प, अवस्थाएं, सिद्धांत आदि का अध्ययन करने के साथ-साथ इन्हें सीखने के लिए भी प्रयास किया जाता है। बच्चों को आपने पढ़ाया, उन्होंने एक्चुअली में सीखा कितना, ठीक है, उन्होंने उन, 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 उनका समझ में कितना आया। यदि शिक्षण अधिगम का अध्ययन सरल और उपयोगी होगी तभी विद्यार्थी उसमें रुचि लेंगे। इस कार्य के लिए शैक्षिक तकनीकी का प्रयोग अत्यधिक सहायक सिद्ध हुआ है विश्लेषण करने कि बच्चों को समझ में कितना आया। चलिए last point, last but not the least point, नौवां है बच्चों अध्यापक शिक्षण के लिए भी उपयोगी है, ठीक है, टीचर ट्रेनिंग के लिए उपयोगी है, ठीक है। शिक्षण तकनीकी अध्यापकों के को समुचित प्रशिक्षण देने में अत्यधिक उपयोगी है। टोली शिक्षण मतलब group discussion, group teaching, okay. सूक्ष्म शिक्षण तथा श्रेणी शिक्षण आदि क्रियाओं द्वारा अध्यापकों के अनुसार संशोधन किया जाता है। इससे अध्यापक न केवल शिक्षण विधि को सूक्ष्मता से सीखते हैं बल्कि उनके व्यक्तित्व का समुचित विकास होता है। शैक्षिक तकनीकी द्वारा अध्यापकों का सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित होता है। तो माइक्रो टीचिंग या फिर टीचिंग, ये सारी चीज़ें भी क्या है, टेक्नोलॉजी का ही है, मनोविज्ञान का इसमें इस्तेमाल होता है। तो ये शैक्षिक तकनीकी की पार्ट होती हैं। तो टीचर, अध्यापक, टीचर ट्रेनिंग यानी टीचर टीचिंग, शिक्षण, अध्यापक शिक्षण में भी Educational Technology का बड़ा महत्व है। लास्ट है बच्चों, हाँ, बच्चों हार्डवेयर सॉफ्टवेयर उपकरणों का प्रयोग। फिर वही बात, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर मतलब हार्डवेयर वो डिवाइसेस जिसे आप छू सकते हैं, देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर का मतलब जैसे, अ, मनोवैज्ञानिक ज्ञान और विज्ञान का इस्तेमाल, ठीक है। तो शैक्षिक तकनीकी के अंतर्गत शिक्षा के उद्देश्यों को पूरा करने वाले विकसित किए गए यंत्रों की जानकारी प्राप्त करते हैं। इसके लिए हम उन उपकरणों, उप, उन उपकरणों की उचित चुनाव करते हैं, संरक्षण करते हैं, शैक्षिक कार्यों का निर्माण तथा विकास करते हैं और साथ ही साथ उनका प्रयोग करके करने के लिए सही दिशा निर्देश प्राप्त करते हैं, यानी कि इन सारे डिवाइसेस का आप इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों सिंपल सी बात यह है कि शैक्षिक तकनीकी का कौन-कौन से क्षेत्र में इस्तेमाल होता है, पॉइंट आपको ध्यान में रखना है और इस पॉइंट को आसानी से एक्सप्लेन करते हुए चलना है। इससे पहला हमारा था कि शिक्षा के उद्देश्यों का निर्धारण करना, शिक्षण नी-, अधिगम नीतियों का निर्धारण करना, श्रव्य दृश्य सामग्री, ऑडियो विजुअल एड्स का निर्माण, का सामग्री का यूज करना, अध्यापक के लिए सहायक, टीचर के लिए सहायक होता है। पाठ्यक्रम का निर्माण करना, करिकुलम के लिए निर्माण करना, मूल्यांकन के लिए उपयोगी, सिंपल सी बात है, आप कैसे बच्चों को टेस्ट लेते हैं, ठीक है। शिक्षण की उप प्रणाली का के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है। शिक्षक अधिगम विश्लेषण, शिक्षण अधिगम विश्लेषण कि बच्चों ने कितना सीखा, कितना एक टीचर ने कैसे पढ़ाया, कैसे इसको और बेहतर पढ़ा सकता है, इसके विश्लेषण के लिए, एनालिसिस के लिए इस्तेमाल होता है शैक्षिक तकनीकी। और नौवां है बच्चों अध्यापक टीचर के लिए कि टीचर कैसे माइक्रो टीचिंग करते हैं, कैसे क्लासरूम में टीचिंग कराते हैं, उनके लिए हार्डवेयर सॉफ्टवेयर उपकरणों का प्रयोग। तो ये वो सारे दस पॉइंट हैं, दस पॉइंट है बच्चों जहाँ पे आप जिस क्षेत्र में Educational Technology का इस्तेमाल होता है। चलिए, तो इस वीडियो में हमने देखा कि शैक्षिक तकनीकी की अर्थ, इसकी परिभाषा, इसके उद्देश्य और इसके क्षेत्र। दोस्तों इसी से सवाल आपको पूछा जाना है और इसी से सवाल अक्सर आपसे पूछे जाते हैं। सो इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। बाकी अगले वीडियो में हम क्या देखेंगे, अगले वीडियो में हम देखेंगे शैक्षिक तकनीकी के उपागम, Approches, ठीक है, कि शैक्षिक तकनीकी के अप्रोच क्या होते हैं, उपागम किसे कहते हैं। और तीन जो खास उपागम है, कठोर उपागम, कोमल उपागम, प्रणाली उपागम, हार्डवेयर अप्रोच, सॉफ्टवेयर अप्रोच और सिस्टमेटिक अप्रोच। इन तीनों अप्रोच को अगली वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को हम यहीं खत्म करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए सहायक होगा। कैसी लगी ये वीडियो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। अगर अच्छी लगी हो आप दूसरों तक शेयर कर सकते हैं, और आपको लग रहा हो कि मेरे पढ़ाने से आपको कुछ अच्छा हो सकता है, आपको समझ में आ सकता है, एग्जाम में बेहतर लिख सकते हैं, तो मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप channel ko subscribe करके चैनल से जुड़ते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, इस वीडियो को यहीं समाप्त किया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपको इस वीडियो को देखने के लिए। कमेंट में अपना राय देना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत साथियों।